नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राखी के मौके पर कल सरकारी बस से महिलाएं छात्राएं कर सकेंगी मुफ्त यात्रा। शिक्षा विभाग ने सरकारी स्कूलों के गुरुजी को दिया नया टास्क। पटना समेत पूर्व मध्य रेल की 40 ट्रेनें रद्द। बिहार के स्कूलों में कई त्योहारों की छुट्टी रद्द। तिलक वर्मा को एशिया कप में जगह मिलने पर फिल्मी सुपरस्टार का बड़ा बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राखी के मौके पर कल सरकारी बस से महिलाएं छात्राएं कर सकेंगी मुफ्त यात्रा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा Raksha Bandhan के शुभ अवसर पर महिलाओं व छात्राओं के लिए बिहार की राजधानी पटना में कल यानी कि 31 अगस्त को सरकारी बस की सुविधा मुफ्त कर दी गई है, जो कि सुबह सात बजे से शुरू होकर रात्रि साढ़े आठ बजे तक रहेगी। ऐसे में अगर इस दौरान महिलाएं या छात्राएं बिहार की राजधानी पटना में सरकारी बस से सफर करती हैं तो उनसे कोई भी शुल्क नहीं लिया जाएगा। बता दें कि ये सुविधा महिलाओं और छात्राओं को रूट संख्या 111, 111 ए, 222, 444, 555, 888, 888 ए, 100, 200, 999 अलावा ISBT-Patlipute Bus Terminal से परिचालित होने वाली अन्य बसों पर यह सुविधा लागू होगा। शिक्षा विभाग ने सरकारी स्कूलों के गुरुजी को दिया नया टास्क। इन दिनों बिहार में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई नए फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब एक बार फिर से विभाग के द्वारा बिहार के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों के लिए एक नया फरमान जारी किया गया है, जिसके तहत अब प्रदेश के सभी अठहत्तर हजार से अधिक सरकारी स्कूलों के चार दशमलव तीन आठ लाख शिक्षकों को विभाग की ओर से डायरी उपलब्ध करवाई जाएगी, जिसमें शिक्षक प्रतिदिन अपनी कक्षा की अध्यापन संबंधी गतिविधि दर्ज कराएंगे। बता दें कि आधिकारिक तौर पर मिली जानकारी के अनुसार से यह डायरी कक्षा एक से बारह तक के शिक्षकों को उपलब्ध करवाया जाएगा। मालूम हो कि इस प्रोजेक्ट से जुड़े विशेषज्ञ का कहना है कि प्रत्येक शिक्षक को दी जाने वाली डायरी कक्षाओं में होने वाले आकस्मिक निरीक्षण के दौरान आधार का काम करेगी। फिलहाल डायरी प्रकाशित करने के लिए विभाग की ओर से ग्यारह सितंबर तक टेंडर आमंत्रित किए गए हैं। बिहार के स्कूलों में कई त्योहारों की छुट्टी रद्द। बीते दिन बिहार सरकार के माध्यमिक शिक्षा निदेशक की ओर से पत्र जारी कर यह कहा गया है कि अब राज्य के सरकारी स्कूलों में इस साल पर्व त्योहार के मौके पर सिर्फ 10 दिन की छुट्टी दी जाएगी। बता दें कि इस पत्र में कहा गया है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत राज्य के प्राथमिक विद्यालयों में कम से कम 200 दिन और मध्य विद्यालयों में कम से कम 220 दिन क्लास चलनी चाहिए, लेकिन कई कारणों की वजह से स्कूलों में पढ़ाई प्रभावित होती है। ऐसे में विभाग की ओर से यह निर्णय लिया गया है कि राज्य के सरकारी स्कूलों में साल 2023 के बचे हुए दिनों में एक समान अवकाश होगी, जिसके तहत चेहल्लुम 6 सितंबर बुधवार, अनंत चतुर्दशी, हजरत मोहम्मद साहब की जयंती 28 सितंबर गुरुवार, महात्मा गांधी जयंती 2 अक्टूबर सोमवार, दुर्गा पूजा 22 से 24 अक्टूबर रविवार से मंगलवार, दीपावली 12 नवंबर रविवार, चित्रगुप्त पूजा, भैया दूज 15 नवंबर बुधवार, छठ पूजा 19 से 20 नवंबर रविवार और सोमवार और क्रिसमस डे 25 दिसंबर सोमवार शामिल है।
Bihar STET 2023 के लिए 3.5 लाख आए आवेदन। क्या आप भी उनमें से हैं जिन्होंने बिहार STET 2023 परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन किया था? दरअसल इस बार इसके लिए आवेदन करने वालों की संख्या साढ़े तीन लाख है। मालूम हो कि ऐसा पहली बार होने वाला है जब बिहार बोर्ड एक साथ छियालीस विषयों की STET एक साथ ले रहा है। बिहार बोर्ड के अनुसार यह परीक्षा एक सप्ताह से अधिक दो पालियों में चलेगा। परीक्षा के लिए केंद्र उन्हीं शहरों में बनाया जाएगा जहां पर ऑनलाइन परीक्षा की सुविधा होगी। तमाम अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र की जानकारी उनके प्रवेश पत्र से मिलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में पूछे जाने वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे जिसके अंकों की कुल संख्या 150 होगी। परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थियों को परीक्षा शुरू होने से एक घंटे पहले ही अंतिम प्रवेश दिया जाएगा। बोर्ड की ओर से विषयवार सिलेबस भी जारी कर दिया गया है। पटना के महावीर मंदिर में सावन महीने में हुए यह कुछ खास। बिहार की राजधानी पटना में स्थित महावीर मंदिर में सावन के दौरान कुल 2600 रुद्राभिषेक करवाए गए। वहीं मृत्युंजय जाप करने वाले लोगों की संख्या सावन महीने में 22 लाख रही और इतने दिनों में नैवेद्यम की बिक्री सवा आठ करोड़ हुई। सावन को देखते हुए महावीर मंदिर परिसर में भक्तों की सुविधा के लिए हर मुमकिन कोशिश की गई। रुद्राभिषेक हो, महामृत्युंजय जाप हो या फिर कोई अन्य अनुष्ठान भक्तों द्वारा करना हो, उन सबके लिए मंदिर के द्वारा भक्तों को हर सुविधा मुहैया करवाई गई। सावन महीने में नैवेद्यम की बिक्री भी बढ़ जाती है, जिस कारण सावन महीने में इस बार ढाई लाख किलो नैवेद्यम लड्डू की बिक्री दर्ज की गई है। ऐसे हर महीने नैवेद्यम लड्डू की बिक्री एक लाख से एक लाख पंद्रह हजार किलो तक जाती है। पटना समेत पूर्व मध्य रेल की 40 ट्रेनें रद्द। वाराणसी जंक्शन के यार्ड की रीमॉडलिंग के कारण 1 से 19 सितंबर तक प्री बीएनआई कार्य, 20 सितंबर से 5 अक्टूबर तक बीएनआई कार्य और 6 से 15 अक्टूबर तक एनआई कार्य को लेकर पटना जंक्शन से गुजरने वाली ट्रेनों सहित पूर्व मध्य रेलवे की 40 ट्रेनों को रद्द तो वहीं कई ट्रेनों की स्पीड 80 से 90 किलोमीटर प्रति घंटा कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन ट्रेनों को रद्द किया गया है उनमें 22323 और 22324 कोलकाता गाजीपुर सिटी सप्तभेदी एक्सप्रेस, 13429 और 13430 मालदा टाउन आनंद विहार एक्सप्रेस, 14004 और 14523 नई दिल्ली मालदा टाउन एक्सप्रेस, 15635 और 15636 ओखा गुवाहाटी एक्सप्रेस, 15667 और 15668 गांधीधाम कामाख्या एक्सप्रेस, 18103 और 18104 टाटा अमृतसर जलियांवाला बाग एक्सप्रेस, 19421 और 19422 अहमदाबाद पटना एक्सप्रेस, 19669 और 19670 उदयपुर सिटी पाटलिपुत्र हमसफर एक्सप्रेस, 03649 और 03650 बक्सर बनारस मेमू पैसेंजर स्पेशल और 09417 और 09418 अहमदाबाद पटना स्पेशल ट्रेन के नाम शामिल हैं।
अपराध की गुप्त सूचनाओं के लिए नया टोल फ्री नंबर इस दिन होगा जारी। एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार में आपराधिक घटनाओं से जुड़े गुप्त सूचना को देने के लिए बहुत जल्द ही पुलिस के द्वारा एक टोल फ्री नंबर जारी किया जाएगा, जो कि डायल 112 से अलग होगा। इस पर केवल महत्वपूर्ण और गुप्त सूचना ही शेयर किए जा सकेंगे। वहीं इस नंबर पर शिकायत करने वाले सभी व्यक्ति की जानकारी गुप्त रखी जाएगी। मालूम हो कि यह टोल फ्री नंबर त्योहार से पहले जारी कर दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एडीजी के मुताबिक बघा और मोतिहारी में सोशल मीडिया की वजह से दंगा फैला है। इस मामले में सत्तर सामने अपराध आए हैं और एक सोशल मीडिया से संबंधित अपराधी को गिरफ्तार किया गया है। बिहार के तीन एक्सप्रेसवे और एक पुल को पीएमओ से मंजूरी का इंतजार। राज्य में बनने वाले तीन ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे सहित गंगा नदी पर जेपी पथ के समानांतर नए छह लेन को पीएमओ से मंजूरी का इंतजार है। ऐसे में जैसे ही इसको लेकर पीएमओ से मंजूरी मिलती है, उसके निर्माण के लिए जमीन अधिग्रहण सहित अन्य प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, जिनमें गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे, रक्सौल दिघवारा हल्दिया और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का विस्तार भागलपुर तक करना शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सभी परियोजनाएं भारतमाला परियोजना फेज दो का हिस्सा है। ये सभी परियोजनाएं करीब तीन हजार करोड़ रुपए से अधिक लागत की है। मिली जानकारी के अनुसार इन सभी परियोजनाओं को केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय सहित वित्त की मंजूरी मिल चुकी है। आई फ्लू के लक्षण और उससे बचाव के जाने उपाय। इन दिनों राज्य में आई फ्लू के मामले रोजाना देखे जा रहे हैं। ऐसे में थोड़ी सावधानी बरतकर आप इनसे बच सकते हैं। अगर हम इसके लक्षण के बारे में जानें तो आई फ्लू आने पर आंखों का रंग लाल या गुलाबी हो जाता है या आंखों में जलन या खुजली होती है। इसके साथ ही असामान्य रूप से अधिक आंसू निकलना, आंखों से पानी जैसा या गाढ़ा डिस्चार्ज होना, आंखों में किरकिरी महसूस होना और आंखों से सूजन होना है। वहीं अगर हम इससे बचाव के बारे में जानें तो संक्रमण होने के दौरान बार बार आंखें धोएं, जब भी जरूरी हो अपने हाथों को धोएं, घर के दूसरे सदस्यों से दूरी बनाए रखें, खाना खाने के पहले हाथों को धोएं, आई कॉस्मेटिक्स का प्रयोग करें, काले रंग के चश्मे का प्रयोग करें, रुमाल तकिए का कवर तौलिए चीजों को रोज धोएं व किसी के साथ शेयर न करें और आवश्यकता पड़ने पर डॉक्टर की सलाह जरूर लें। स्वास्थ्य विभाग के लिपिक घूस लेते गिरफ्तार। इन दिनों निगरानी विभाग के द्वारा घूस लेने वाले अपराधियों पर नकेल कसने के लिए काफी सख्ती बरती जा रही है। इसी कड़ी में निगरानी के द्वारा बिहार स्वास्थ्य विभाग के सीएस कार्यालय का सहायक लिपिक संतोष कुमार को सासाराम के गौरछनी मोहल्ले में एक चाय दुकान से घूस लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि निगरानी के द्वारा संतोष कुमार को पचपन हजार रुपए कैश लेते हुए गिरफ्तार किया गया। फिलहाल गिरफ्तार सहायक को टीम अपने साथ बिहार की राजधानी पटना लेकर आ गई है। इस संबंध में सिविल सर्जन डॉक्टर के एन तिवारी के द्वारा बताया गया कि उन्हें एसपी पवन कुमार से मिली जानकारी के अनुसार कर्मी को पचपन हजार रुपए के साथ गिरफ्तार किया गया है। अब निगरानी टीम लिपिक से पूछताछ करेगी और फिर विस्तृत जानकारी दी जाएगी। बता दें कि यह रिश्वत अल्ट्रासाउंड के निबंधन के लिए ली गई है।
तीन वाहनों पर लोड शराब की बड़ी खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। एक तरफ जहां उत्पाद विभाग की टीम की ओर से इन पर नकेल कसने के लिए जीतोड़ कोशिश की जा रही, तो वहीं दूसरी ओर शराब तस्कर के द्वारा आए दिन शराब तस्करी के नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा। बता दें कि ताजा मामला बिहार के बांका के चांदन थाना के पुलिस थाना क्षेत्र के जुगरी मोड़ के पास का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर चांदन थाना की पुलिस के द्वारा दो कार और एक टाटा विक्टा वाहन से कुल 436 लीटर अंग्रेजी शराब बरामद किया गया है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा इस दौरान तीन तस्कर को भी अपनी गिरफ्त में लिया गया है, जिसकी पहचान सोनू कुमार, जितेंद्र कुमार और मोहम्मद वसीम खान के रूप में की गई है। मिली जानकारी के अनुसार जब्त शराब की डिलीवरी समस्तीपुर और दरभंगा जिले में होने वाली थी। CSBC Bihar constable physical test 31 august से। केंद्रीय चयन बोर्ड ऑफ कांस्टेबल बिहार के द्वारा कांस्टेबल भर्ती के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा के कार्यक्रम में संशोधन करते हुए परीक्षा 31 अगस्त से 2 सितंबर 2023 तक आयोजित की जाएगी। इस संबंध में बोर्ड के द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार कार्यक्रम में संशोधन करने का कारण राज्य में भारी बारिश को बताया गया है। बता दें कि इसमें भाग लेने वाले उम्मीदवार परीक्षा स्थल में प्रवेश करने के लिए अपने पुराने प्रवेश पत्र का ही प्रयोग करेंगे, क्योंकि किसी भी उम्मीदवार को कोई नया प्रवेश पत्र जारी नहीं किया जाएगा। इससे जुड़ी अन्य जानकारी के लिए उम्मीदवार हेल्पलाइन नंबर छह एक दो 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 तीन तीन सात एक एक पर संपर्क कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार निषेध कांस्टेबल भर्ती के लिए लिखित परीक्षा जुलाई में जारी की गई थी और शॉर्टलिस्ट किए गए उम्मीदवार शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए उपस्थित होंगे। इससे कुल छह सौ नवासी पदों को भरा जाएगा। इस दिन पार्टी लॉन्च कर सकते हैं प्रशांत किशोर। जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर के द्वारा 2 अक्टूबर को सीतामढ़ी में अपनी नई पार्टी का ऐलान किया जा सकता है। फिलहाल वर्तमान में पार्टी के नाम और सिंबल पर चर्चा फाइनल स्टेज में है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रशांत किशोर की नजर उत्तर बिहार के 20 लोकसभा सीटों पर है, जिनमें मोतिहारी, बेतिया, गोपालगंज, वाल्मीकि नगर, सिवान, सारण, महाराजगंज, शिवहर, वैशाली, दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, समस्तीपुर, उजियारपुर और मुजफ्फरपुर के नाम शामिल हैं। प्रशांत किशोर लोगों से सीधा संपर्क बनाने के लिए तीन तरह की रणनीति पर काम कर रहे हैं, जिनमें से पहला रणनीति ग्राम स्तर पर 18 से 20 साल के युवाओं को साधने के लिए क्लब बनाया जा रहा। दूसरी रणनीति 20 साल से ऊपर के छात्रों को साधने के लिए युवा कमेटी बनाई गई है और तीसरी रणनीति महिलाओं को बुनियादी मुद्दे को उठाने के लिए ग्राम स्तर पर वुमेन कमेटी को भी सक्रिय किया गया है। सीबीएसई कक्षा 10-12 परीक्षा 2024 सैंपल पेपर जारी। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो सीबीएसई 10वीं और 12वीं परीक्षा 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Central Board of Secondary Education यानी कि सीबीएसई के द्वारा कक्षा 10वीं 12वीं परीक्षा 2024 को लेकर सैंपल क्वेश्चन पेपर जारी कर दिए गए हैं, जिसे विद्यार्थी बोर्ड की website C B S E academic dot N I C dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। सैंपल पेपर की मदद से विद्यार्थी आगामी बोर्ड परीक्षाओं की रणनीति तैयार कर सकते हैं और साथ ही अपने लिखने की स्पीड को भी बढ़ा सकते हैं। बता दें कि इसकी परीक्षा वर्ष 2024 में 15 फरवरी से शुरू होनी है, जो कि 10 अप्रैल 2024 तक चलेगी। हालांकि बोर्ड की ओर से अभी परीक्षा को लेकर टाइम टेबल जारी नहीं किया गया है।
तिलक वर्मा को एशिया कप में जगह मिलने पर फिल्मी सुपरस्टार का बड़ा बयान। युवा बल्लेबाज तिलक वर्मा को एशिया कप में भारतीय टीम में जगह मिल गई है, जिस पर साउथ के सुपरस्टार विजय देवरकोंडा के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि कोहली के बाद रोहित शर्मा हैं, जिन्हें खेलते देखना काफी दिलचस्प है। वह सहज क्रिकेट खेलते हैं। सूर्य कुमार यादव जब उनका दिन हो तो उन्हें रोकना मुश्किल होता है और हार्दिक पांड्या जब वह शॉट खेलते हैं तो वह अद्भुत होता है। इन दिनों मैं भी बुमराह, सिराज और अर्शदीप जैसे गेंदबाजों का इंतजार कर रहा हूँ। मुझे खुशी है कि तिलक को टीम में जगह मिली। बता दें कि एशिया कप के लिए भारतीय टीम अपना अभियान दो सितंबर से पाकिस्तान के खिलाफ मैच खेलकर शुरू करेगी। इस बार भारतीय टीम इस खिताब जीतने की प्रबल दावेदार मानी जा रही है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, नुसरत बनो, उमेश ऋषिदेव, एच के शर्मा, मौसमी, रंगीला भान प्रकाश, गौरा देवी, गुड्डू कुमार, मोहम्मद फहीम, रंजीत मिश्रा, नौसद अंसारी, विपिन वर्मा, अनवर करीम खान, जमशेर आलम, हलेश्वर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार प्रशांत किशोर बिहार के मुख्यमंत्री पद के लिए कितने सही उम्मीदवार हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।